स्टार्टिंग से हमारे बैलेंस शीट को दो पार्ट में बाट दिया गया है एक लाइबलिटी और एक ऐसेट्स तो जो इसका रॉमन में वन लिखना है रॉमन में वन लिखा इसको लिखेंगे एकुटी equity and liability and liability और कुछ assets होगा जो कि यहां लिखेंगे Roman में two लिखना है asset तो हमारा balance sheet दो हिस्सों में बठ गया अब liability side कुछ specific सर नोट का क्या काम है already हमने share capital में discuss किया है आने वाले काफी chapter में बहुत detailing में पढ़ेंगे final account का chapter उसमें तो बहुत detail में जाएगे notes का मतलब यह होता है भी समझ में आजाएगा आगे मैंने पहला a पढ़ाव है जो a point लिखेंगे sorry a नहीं पहले हम one लिखेंगे और one क्या इस तरीके से होगा यहां लिखा जाएगा share shareholder holder fund अब इसके अंदर काफि सारे parts है जो कि आपको लिखना है जैसे a part है हमारा share capital a part है share capital sir b part है हमारा reserve and surplus मैं इस chapter में सिर्फ और सिर्फ इसी chapter तक की balance sheet को चर्चा करूँआ बहुत detail में नहीं जाएंगे balance sheet chapter number हमारा एक आगे 7 है जिसके अंदर पूरा balance sheet करा जाएगा तब देखेंगे हम बस share capital में हाला की आता है 3 part एक हमारा क्या होता है share warrant भी होता है लेकिन हम अभी share warrant नहीं लिखने वाले हैं सिर्फ इस्तमाल दो ही part होगा हमारा खीक है sir और भी कुछ आएगा क्या बिल्कुल और भी आएगा sir दूसरा number देंगे हम पता है कि इसको non current liability non current current liability sir इसके अंदर क्या लिखा जाएगा ये हमारा एक heading ही एक तरीके से जिसको main head बोलते हैं इसके अंदर क्या लिखा जाएगा इसके अंदर सिर्फ मैं ए पार्ट को ही रखना पसंद करूँगा that is long term borrowing long term term borrowing long term borrowing रखेंगे इसके अंदर चलिए sir इसके अंदर सिर्फ long term borrowing और भी कुछ है कि बिल्कुल है तीसरा पार्ट इसमें और भी चीजें होती है कुछ बच्चे पढ़ रखा हो उन्होंने तो वो शायद मन में सोचेंगे के sir पूरा भी क्यों नहीं बता रहे तो मैं बता दू और भी इसके अंदर बाते हैं जैसे कि आपका other long term liability है long term provision है और इसके साथ साथ हमारा defer tax liability है तो ये भी चीजे है तो अभी हम पूरे पर नहीं जा रहे हम सरफ इसे chapter से related बात करेंगे चलिए sir तीसरा heading भी कोई है कि बिलकुल हाँ यहां तीसरा एक heading है जिसका नाम है हमारा current current liability और इस chapter इस चीज को याद करने का ना एक बहुत simple सा तरीका है practice और कुछ भी याद नहीं करा सकता आपको आप जब रटे मार लिजिएगा कुछ कर लिजिएगा भूल जाएगा practice करिए सही रहेगा सर इसके अंदर क्या लिखने वाले हो इसके अंदर मैं बोलूँ है थोड़ा ज़्यादा सा specific हम यूज करेंगे वर्ड वगरा सारी चीजे जैसे point number one short term borrowing short term borrowing point number B trade paypal point number C other current liability other current liability point number D point number D short term provision जिद चार चीजे हैं इधर क्या इसमें चारो हाँ बिल्कुल लिखा है तो ये चारो इस्तमाल हो सकता है चलिए सर एसेट्स में एसेट्स में सबसे पहले आ जाएगा हमारा first point first point के अंदर जाएगा हमारा क्या असर first point के अंदर चला जाएगा हमारा नोन करेंट अब इसके अंदर कुछ पार्टीशन होने वाला है जिसमें से एपार्ट हो जाएगा हमारा क्या असर fix assets का नाम बदल दिया गया है इसको बोला जाता है property property, plant and equipment इसका नाम ये रख दिया गया है जिसको short form में PPE भी बोल देते हैं पहले यहाँ पर fix assets हुआ करता था जिनके पास पुरानी किताब होगी definitely fix assets मिलेगा बागे इसका नाम बदल के रख दिया गया है property, plant and equipment समझ रहे हैं बात को चलिए सर, सर B part में B part में आ जाएगा intangible assets हाला कि इसके अंदर भी sub part होता है लिखिन मैं उसको लिखने रहा sub part को मैं लिखने रहा वैसे property, planted, equipment और B part लिख दिया है चलो चलेगा इसे हम बाकी बाद में तो detailing करी लेंगे सर, दूसरा part आता है इसके अंदर, बस इसमें और कुछ नहीं दूसरा part आ जाता है सर, current current क्या आएगा, asset चलिए कुछ बच्चों को नीचे का visual नहीं हो रहा तो हम इसको दिखा देते हैं सर, current assets में क्या क्या लिख होगे current assets में हम लिखेंगे A part short term पहला part आएगा, current investment current investment B part आएगा, हमारा inventory C part आएगा, हमारा trade receivable D part आएगा, हमारा क्या सर, cash and cash equivalent और E part आएगा, सर, other current liability अब इसको और थोड़ा specific पढ़ लेते हैं चलिए अब सर, ये balance sheet बनाना P andal भी बनाना है, नहीं नहीं P andal नहीं बनाना, P andal हम आगे बनाना सीखेंगे अब ये balance sheet ना थोड़ा specific और थोड़ा detail balance sheet माना जाता है सर, ऐसा क्यों, ये specific और detail क्यों suppose करो, मैंने suppose करिए, मैंने यहाँ पे लिखा सर, क्या लिखा, share capital में मैंने लिख दिया 2 करोड अब 2 करोड में कौन बच्चा बताएगा कि कितना हमारा authorized capital है, कितना हमारा preference share capital है, कितना हमारा equity share capital है, कितना for feature हुआ, तो कोई भी नहीं बता पाएगा क्योंकि सर, detail ही नहीं पता, तो सर, अगर मैं आपसे पूछता हूँ न तो आपको इसकी जानकारी मिलेगी कहाँ, note number 1 में यानि इसके साथ साथ आपको note भी बनाना बहुत आवश्चिक है, note बनाना ही बनाना पड़ेगा आपको, इसका मतलब सर, क्या हर किसी का note बनाना है, ये भी एक टेकनीक आप समझ जाएए किसका note बनाना है और किसका नहीं बनाना है मैं अभी फिलाल हर किसी का बना दूँआ ताकि आपको item पता चल जाए और इसको याद रखना है, भूलना नहीं है वैसे भूलोगे नहीं क्योंकि सारे chapter में होगा ये तो तो मैं पहले बनाने जा रहा हूँ आपका note number one note number one किस नाम से share capital और बिल्कुल साधारन note बनाएंगे कोई नहीं देखका था सबसे पहले लिखने जा रहा हूँ authorized capital सबसे पहले लिखोंगा मैं authorized capital सर authorized capital में दो परकार के capital हो सकते है preference share capital हो सकते है और equity share capital हो सकते है इन दोनों को लिखने के बाद यहां लिख लेंगे सीधा authorized capital हमारे totaling में कोई role play नहीं करता है totaling में कोई काम ही नहीं है बस इसको total करके लिख दिया इसके बाद आ जाता है सर हमारा issued capital issued capital अब issued की बात करें issued and subscribe कर देते हैं अगर issued and subscribe की बात करें तो यहां पे भी दो चीज़ यह हो सकती है preference share capital and equity share capital सर कितने कितने का वो लिखोगे न 10 रुपे इंटू में 10 रुपे इंटू में अगर 5000 share है तो 5000 इंटू में 10 100 रुपे का एक है तो 100 वो लिखोगे मैं लिख देता हूँ जैसे मैं 1000 का example ले लूँ तो 1000 10 रुपे का एक है तो ऐसे multiply कर देना अगर 100 है और यह 100 रुपे का है तो ऐसे multiply कर देना और इसके बाद ही हां amount लिख दोगे जो भी यहां total amount आएगा ना जो भी total amount आएगा इसमें ultimately अगर कोई call scenario रहा तो less कर देंगे sir call scenario call scenario sir अगर किसी ने 10 के बज़ाए 9 ही payment किया तो 9 से ही multiply करके लिखेंगे और उसका एक रुपिया यहां पर क्या आजाएगा call scenario यहां पर पूरे 10 से ही लिखे जाएंगे जो call scenario जिसने नहीं दिया उसको यहां लिखेंगे इसके बाद अगर कोई share for feature amount देता है तो add कर देंगे sir क्या share for feature और जैसे ही हमने यह परक्रिया यह सारे detailing complete किया इस detail को उठा के हम कहां लिख देंगे यह रहा 2 करोड तो अगर आपसे कोई पूस्ता है का sir 2 करोड रुपे कहां से आए तो यह सारी जानकारी अगर आपको यहां दे दू तो आप उसको हर एक चीज को अच्छे से explain करके बता सकते हो sir for feature कितना है call scenario कितना है और authorized capital कितना है preference कितना है equity कितना है each and everything वहां clear कर सकते हो लेकिन आपको इतना detail में नहीं करना आपको सिर्फ share capital दे रख है जब दो से जादा जानकारी हो एक से जादा मैंने दो बोल दिया जब एक से जादा जानकारी हो sir एक से जादा मतलब equity भी preference तब तो ऐसे note बनाना दूसरे note पर आजाते है ठीक है दूसरे note पर आजाते है note number two sir note number two किसका बनाऊगे reserve and surplus बहुत important reserve and surplus क्या क्या आएगा सबसे पहले आएगा इसमें sir general reserve ऐसा कोई specific नहीं है कुछ भी आ सकता है वैसे general reserve capital reserve debenture redemption reserve CRR capital redemption reserve net profit that is आप बोलोगे surplus minus हो जाएगा loss तो यह सारी जानकारी आजाएगे reserve and surplus में और एक सबसे महत्रपून जानकारी जो लिखा नहीं है जो कि यह security premium वो भी यहीं आएगा sir security premium plus कर दिया जाए security premium वो भी इसी का पार्ट है यानि मैं मोटे तोर पर बोलू तो sir इस reserve and surplus में पता ही क्या आएगा यह सारी जानकारी reserve and surplus में आजाएगा जो आपके सामने घीबन है चाहे वो आपका free हो या फिर free ना हो free का मतलब उसे आराम से हम use कर सकते हो तो उसे बोलते है free reserve जिसको आराम से use ना किया जा सके उसको बोलते है आपका capitalized reserve तो यह सारा वहाँ आ जाएगा इसमें से कुछ भी हो सकता है यह भी हो सकता है sir workman compensation insurance fund revaluation reserve सब हो सकता है उसके इंदर तो मैंने यह आपको दिखा दिया sir जैसा ही note number 2 बनेगा यानि यह वाला complete यानि sir अगर मैं यहाँ पे लिख दू note number 2 और यहाँ पे लिख दू मैं 50,000 रुपे तो क्या इसकी detail आप दे पाऊगे दे पाएंगे यहाँ से देखके देदेगे sir जो हम सवाल कर रहे है या जो भी हम काम कर रहे है क्या इसके अंदर हमें note number 1 और 2 ऐसा ही detail में बनाना है अगर मान लो note number 1 बनाने की ज़रुत नहीं पड़ेगी क्योंकि share capital अभी जो पिछला question था ना number 1 वो मैं करके दिखाऊँगा पूरा तो आपको खुद ही अंदर लग जाएगा क्या बनाना है और क्या नहीं बनाना है अभी तो मैं detailing के लिए कर देता हूँ कि आपको पता चले कि भाई क्या क्या होता है क्या नहीं होता बस detailing है यहाँ पर चलिए sir और भी आ जाते हैं आगे बस एक ही यह detailing और कुछ बचता हैं नहीं detailing में तुझी note number 3 note number 3 किसका बनेगा long term borrowing sir इसमें क्या क्या आता है long term borrowing में number 1 debenture sir number 2 loan और कुछ नहीं बस खतम note number 2 अगर सवाल में सिर्फ और सिर्फ debenture ही दे रखा है तो note की कोई अवशकता नहीं है सीधा वहाँ पर जाईए और इसके bracket में लिख दीजिए debenture इसके bracket में लिख दीजिए debenture और amount डाल दीजिए तब note बनाने की कोई जुरत नहीं है अगर दो item आ जाए ना तब note बना लिजिए detailing के लिए इसके बाद sir अगले point पर चलते हैं amount note number 3 के बाद note number 4 sir note number 4 में क्या है short term हो रही है फोड़े shortcut यूज कर लिए sir number 1 bank overdraft bank overdraft number 2 cash credit bus cash credit और तीसरा कुछ नहीं आता sir इसमें अब तो देखो सारे note बड़े छोटे छोटे हैं और इसके आगे भी note डालना है कहीं ऐसे बना दो और यहां लिखना भूल जाओ तो गलत है चार ट्रेड पेवल भी बना देते हैं पांच अधर करेंट छे और इसको साथ यह आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा अभी हम चौदा नोट बनाने वाले हैं और किस पे हम अभी चार पर ही हैं अभी दो फिला अ अ सर एक्जाम में तो बहुत टाइम लगेगा कोई टाइम नहीं लगेगा बस प्रेक्टिस होनी चाहिए भ्यान रखेगा नोट नमबर फाइव ट्रेड पेवल ट्रेड पेवल सर इसके अंदर क्या क्या आएगा सर पहला पॉइंट ट्रेडिटर सर दूसरा पॉइंट बिल्स पेवल इसके अंदर ही आजाएगा ट्रेडिटर और बिल्स पेवल चलिए सर ये भी खत्म जी हाँ आगे चलते हैं अगले नोट में नोट नमबर वाँ नूल आगे से अंदर। नमबर वन, आउटस्टेंडिंग, नमबर दो, एडवांस इंकम, नमबर तीन, कॉल्स इन एडवांस, नमबर चार, नमबर चार, और क्या लिखें इसमें? अनपेड, डिविडेंड, बस ज़्यादा जानकारी होगी नहीं, क्योंकि डिटेल वाला तो बाद में देखेंगे हमें, चलिए, नोट नमबर, कौन सा बना हैंगे, नोट नमबर सेवन, सेवन में है, शॉर्ट टरम प्रोविजन, सर, क्या आएगा, नमबर वन, प्रोविजन फोर टेक्स, बस, एक ही चीज़ रहता है, इसमें में लिए, तो सर, इसका नोट क्यों बनाए, बताने के लिए बना दिया, आप डिरेक्टली वहाँ भी लिख सकते हैं, अभी साथ नोट और तयार करने, नोट नमबर आठ, हम दूसरे पेज़ पे चलते हैं, नोट नमबर आठ, नोट नमबर आठ, सर, क्या है नोट नमबर आठ, प्रॉपर्टी, प्लान्ट एंड एक्क्यूप्मेंट, पी पी इ, सर, ये एस टेन के अकॉर्डिंग बनाए जाता है, जैसे, यानि सीधी बात, फिक्स एसेट्स लिखो, लेंड एंड बिल्डिंग, दूसरा, मसीनरी, तीसरा, मसीनरी के बाद, फरनीचर, चौथा, अधर फिक्स एसेट्स लिख देता हूँ, सर, अधर फिक्स एसेट्स, मतलब, सब कुछ आ गया, फिक्स एसेट्स वाले, मोटर आ गया, कार आ गया, एक्क्यूपमेंट आ गया, आपका, सब कुछ अधर बालब, चलिए सर, ये चला जाएगा, नोट नमबर आठ में, नोट नमबर नाइन, हलाकि कभी नोट नमबर नाइन की जुरत पढ़ेगी ने, इस चप्टर में, बाकी चप्टर में तो खूब पढ़ने वाली है, इंटेंजिबल एसेट्स, सर, क्या क्या आएगा, नमबर वन, गुडविल, नमबर दो, पेटेंट, पेटेंट, नमबर तीन, कॉपी राइट, बस यही लिख देते हैं, बाकी होता बहुत कुछ है, लेकिन बस इतना ही जरूरत है हमें, नोट नमबर दस, नोट नमबर दस, नोट नमबर दस, दस नमबर किसको दिया था, दस दिया था, पेटेंट इन्वेस्मेंट, पेटेंट इन्वेस्मेंट, यहां पे आजाएगा, इन्वेस्मेंट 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 इन्वेस्मे को नोट नंबर 11 सोना नोट नंबर 11 किसका हो गाल कर अबाद यह वार ट्रेड रिशीविवल प्रेड रis ल bride vice walks यहां दोही बाता है आती है देक्टर और भी लिशीवेबल we और वुल डेंट डेंट रिशीवेब़ बफ एक नोट रह गया ना ये नोट नमबर 11 नहीं होगा ये 12 होगा इन्वेंट्री का रह गया इन्वेंट्री का रह गया चलिए अब यहां लिख लेते हैं नोट नमबर ये 11 है इन्वेंट्री इन्वेंट्री में क्या आएगा सबसे पहले स्टॉक इसके बाद नमबर दो लूस टॉल्स सभी परकार के स्टॉक होंगे इसमें चाहे रौ मेट्रीयल हो चाहे फिनिस गूट्स हो चाहे आपका वर्क इन प्रोग्रेस हो चलिए सर नोट नमबर बारह यहां बना चुके हैं तेरा बनाने जा रहा हूँ सर तेरा होगा कैश अन कैश एक्विलेंट सर कैश अन कैश एक्विलेंट में क्या लिखेंगे नमबर बन कैश एक बैंक नमबर दो कैश इन हैंड यही दो चीज़े हैं और मार्केटिबल सिक्यूरिटी भी आ जाता है जो कि आएगा नहीं मैं यहां पर बस यही दो ही पॉइंट लुख होंगा चलिए पॉइंट नोट नमबर चौदा सर क्या है अदर करेंट इस इस इसमें क्या आएगा प्री पेड एक्स्पेंस इसमें क्या आएगा प्री पेड एक्स्पेंस इसमें क्या आएगा एक्रूड इंकम इसमें क्या आएगा हमारा एक्रूड इंकम प्री पेड एक्स्पेंस बस दो ही चीज़े काफी है बाकिट डिटेल में तो हम बाद में करेंगे ये एक हमने छोटी सी बैलेंशीट तैयार कर लिया ये सीधा क्यों नहीं है ठीक है मुझे देख रहेगा तो ये पूरा बैलेंशीट आएगा एक बार मैं फिर से ओवर्वियू दे देता हूँ बैलेंशीट का आपको जो पूरा बैलेंशीट इतना डिटेल में नहीं बनाना वो एक दूसरा चेप्टर है हमारा फाइनल अकाउंट वहाँ तो सर इतने डिटेल में ही बनेगा सर अगर कॉल्ड अप हो तो अगर कॉल्ड अप हो तो आपका यहाँ शेयर कैपिटल में सिर्फ पूरा 10 रुपे लिखना है कॉल्ड अप पेड़ छोड़ी है जितना नहीं आया कॉल सिन एरियर में जाएगा अब बच्चे ने पूछा सर कॉल्ड अप हो तो अगर आठ रुपे ही उसने मांगाओ तो आठ से ही एंट्री करेंगे तब हम वहाँ पे 10 से नहीं करेंगे ठीक है तो सर यहाँ पे देखा जाए तो कुछ लाइबलिटी है कुछ एसेट से लाइबलिटी में पॉइंट नंबर वन शेयर होलडर फंट उसके अंदर कुछ छोटे छोटे पार्ट है शेयर कैपिटल रिजर्वेंड सर प्लस शेयर कैपिटल का मुझे नहीं लगता कि नोट बनानी की जुरत पड़ेगी लेकिन पड़ेगी तो कोई नोट बनानी की अवशकता ही नहीं पड़ेगी इसके अंदर लेकिन मैंने फिर भी बता दिया के शॉट ट्रम बोरिंग में क्या क्या जाता है और ट्रेड पेबल में क्या क्या जाता है अधर करेंट लाइबिटी में क्या क्या जाता है short term provision में क्या जाता है ये सरिफ आपके जानकारी के लिए अगर सवाल के बीच में आ जाए तो आप उसको कैसे टेकल करोगे बस अगली बात करते है assets, assets के अंदर हमारा क्या जाता है property, planted, equipment, नाम पर मच जा ये सरिफ बोलिए fix assets आता है बात खतम ये क्या है हमारा fix assets है, क्या है land, building, planted, machinery बात खतम, ज्यादा detail में नहीं जाना, intangible assets क्या है सर, intangible, वही जिसे हम बोलते थे, जिसे छूनी सकते, देखनी सकते goodwill, copyright, formula, trademark की सारा आ जाता है इसके अंदर other current assets के, current assets में हमारा current investment आ जाता है, जिसका investment हमने एक साल से कम के लिए किया हो यहाँ पे आ जाएगा, उसके बाद यहाँ पे देखा जाए, तो for example inventory, inventory के अंदर stock and loose tools आ जाएगा आपका trade receivable, trade receivable यहाँ आ जाएगा, trade receivable debtor और BR cash and cash equivalent other, एक ना inventory में मैंने छोड़ दिया spare parts, वैसे पूछा नहीं जाएगा, अगर पूछा जाएगा तो आप लिख दोगे, तो sir यह पूरा था हमारा एक छोटा सा balance sheet का format, जिसको हमने देखा, sir जो पहला सवाल था ना, उसको हमें इसी balance sheet के format में करके दिखाना है examiner को अगर आपने पुराने balance sheet में करके दिखा दिया, तो examiner आपको marks नहीं देगा यानि sir अगर ये बाते हमें समझ में आ गई है, किसी को कोई doubt है तो पूछ लीजिए, नहीं तो फिर हम आज आते हैं फिर से अपने पुराने question पे जिस पे किस बोला गया था कि balance sheet बनाना है, तो मैं balance sheet बना के दिखाऊंगा इसमें, तो बताइए किसी को doubt है, वैसे इसमें तो कुछ doubt वाला है नहीं मैंने formatting किया है, कोई logical चीज़े नहीं बताइए इसमें मैंने, ठेक है चलिए sir यहाँ पे आ जाते हैं और आपके सामने पूरा question भी है, balance sheet भी है पुरानी balance sheet, आप ध्यान से देखिए land and building, plant और furniture and fixture, motor vehicles, यह सब कहीं एक जगा चला जाएगा, जिसका नाम क्या है property, plant and equipment stock, inventory में चला जाएगा debtor, trade, receiving चला जाएगा, investment आपका एक non current investment में भूल गया हमाँ बनाना, non current investment का बैंक चला जाएगा, cash and cash equivalent में, equity share preference share बचेगा नी, स्रिफ equity share जाएगा नए equity share आजाएगा, security premium का हम देखेंगे, minus plus general reserve भी आजाएगा, surplus भी और current liability भी आजाएगा, यानि देखो हमारी balance sheet जो नई बनाने जा रहा हूँ, बड़ी छोटी सी balance sheet बनेगी, और notes to account तो मान के चलो, ना के बराबर बनना है सर, notes to account, तुरिफ एक property और shares वाला मेरे को बनता हुआ दिख रहा है, और किसी का तो दिखी नहीं रहा, सर, ये हो गया हमारा amount और ये हो गया note, चलिए सर, कुछ बच्चे जो नए है, ये सवाल हमने last class में किया था, उनको ये सवाल पहले देख लेना है, फिर समझ में आ जाएगा, यहां आ जाएगा, balance sheet, first part, पहले हम blank formatting में हमने पढ़ लिया है, तो मुझे याद हो गया है, तो मैं blank formatting कर लेता हूँ, और आपने भी कर लेना है पहले, liability, इसके अंदर देखा जाए तो, a part, first part, shareholder, fund, चलिए सर, इसके अंदर sub point आ जाने है, सर, क्या sub point आएगा, a part, share capital और b part, reserve and surplus, that's it, और कुछ नहीं है, सर, आ जाते हैं, हम अब दूसरे point को, दूसरा point है, non current liability, तो अब एक बार सवाल में देख लेते हैं, क्या हमारे पास यहां debenture, debenture कुछ बाते कर रहे हैं, तो सवाल में debenture, long term liability से related कुछ है नहीं, तो सीड़ी सी बात है, हम अब दो number जो देंगे, वो non current liability को नहीं देंगे, यह मिल जाएगा हमारे किसको, current liability को, current liability को मिल जाएगा, यह head, that's it, बात खतम, सर, current liability में क्या, इतना specific चीजें दे रखिये, क्या यह check कर लो, तो simple last में कहता है, current liability 6 लाग, तो बस बात ही खतम, कुछ नहीं लिखना, current liability 6 लाग आ जाएगा यहाँ पर, तो आप देखो, मैंने तो बड़ा detail में कर दिया है, बाकि आप इसमें घबराना नहीं है, कि सर इतना detail में कौन करेगा paper में, और आएगा तो करना तो पड़ेगा वैसे, लेकिन हमें बस थोड़ा reminder रखना है, चलिए सर, इसके अंदर आगया first point, known current, asset, और सर, known current assets के अंदर पहला पाट आजाता है, PPE, फिर क्या है PPE, property, plant and equipment, PPE, और फिर intangible, हमारे सवाल में क्या intangible assets है, मैंने कहां नहीं मिलेगा तो छोड़ दो, इसके बाद क्या आजाएगा सर, investment है, तो इसका एक point और लिख देते हैं, दूसरा known current investment, लिखना भूल गया था मैं, known current investment, चलिए सर, इसकी भी जंजट खतम, आज आईए दूसरे point पे, दूसरा है हमारा current, asset, जो हमारा investment है, है नहीं, that means कि हमें, जो बनाना पड़ेगा, पहला point, A point देना होगा, inventory, दूसरा point, trade receivable, क्या debtor है, सवाल में देखते हैं, बिल्कुल जी हाँ debtor है, तो debtor, trade receivable, तीसरा point, cash and cash equivalent, सर, इसका किसी का note नहीं बनेगा, क्योंकि कोई amount ही नहीं है, इतना अच्छा बड़ा, अब हम सवाल को करते जाएंगे, fill करते जाएंगे, note number one बना लेंगे हम, तब से main note one, ही रहने वाला एक सामनर का, चलिए सर, सर, share capital, note number one में जाके देखिए, note number one, share capital, मैं अगेन कहूंगा, ये class number one से related question है, तो जिन बच्चों नहीं देखा, वो वहाँ से देख लेंगे, पहला आ जाएगा authorize capital, क्या हमारे सवाल में authorize capital था, तो नहीं था सर, परस fully paid up preference और equity दे रखा है इसने, तो चलिए सर, हम वैसे ही लिख देते हैं, authorize capital, चलिए, अब कर देते हैं, issued capital, and subscribe, तो सर, पहले पुराने वाला ले ले लेते हैं न, सर, पुराने वाले की बात करें, तो equity share capital, bracket में लिख रहा हूँ old, तो equity share capital है हमारे पास, सर, कितने थे, 90,000 और 20 वाला, जिसको मिला के क्या बन रहा था हमारा, 90,000 बीस वाला, तो बन रहा था 18, तो 90,000, into 20, that is 18,000, अब आ जाते हैं, preference share, तो preference share भी थोड़ा gap देके लिख देंगे, preference share, ये भी old वाला ही है, सर, ये हमारा था, सर, 10,000, into में, 10,000 था 1,002 था, सर, ये था हमारा, 50,000 into में 20, ओके, 50,000 into में 20, 50,000 into में 20, तो ये आ गया हमारा कितना, 10,002, अब हमने fresh issue भी किया है, तो जैसे जैसे करेंगे, हम entry को लिखे चलेंगे, हम अपनी entry को लिखे चलेंगे, सर, सबसे पहले, हम बात करते हैं, पहली entry, पहली entry में investment, 0 हो चुका है, big चुका है, हमारे पास कोई investment नहीं बना, तो हमने investment में क्या कर दिया, यहाँ zero लिख दिया, यानि बनाने का कोई फाइदा ही नहीं हुआ, लेकिन सर, ये investment zero कैसे हुआ, ये एक suspense बना रहेगा, इसलिए इसके लिए भी हम क्या करेंगे, एक छोटा सा note बना लेगे, जिससे कि examiner को clarity मिल जाएके, सर, ये investment बेच के इसका नुकसान भी हुआ था, तो पहले हम लिखेंगे investment, छे लाग, less sold, पाँच लाग, कितने का बेचा था भाई, साथ हजार, और यहाँ लिख देंगे, 40,000 रुपे का, surplus, loss हो गया, ठीक है, 40,000 का क्या हो गया हमारा, loss, जीरो ही आना है है, ultimately, यहाँ तो जीरो आ जाना है, लेकिन हमें यह detailing दे देंगे, ताकि एक्जानर को अच्छे से समझ में आए, चलिए सर, दूसरी general entry, दूसरी general entry, नए share issue करें, इसने कितने के 2,000,000 के, face value और 40,000 का premium, तो नए वाले share, equity share capital यह और यह new वाला, इतने का सर, 2,000,000 रुपए का, और बाकी इसने बोला, सर, preference share को आप जो old वाला है, इसको redeem कर लो, तो यह तो zero हो गया, redeem हो गया, है ना, बस, जी बस, और आगे देखतें, security premium है, वो अलग से बनेगा, reserve and surplus, CRR, आप ज़्यादा से ज़्यादा देखोगे, reserve and surplus की जुरत पढ़ रहे हैं, तो एक हम बना लेते हैं, reserve and surplus, दो ही बनेगे, note mainly, property, plant, equipment भी बना लेंगे, हाँ, इसमें है, दो-तीन बाते, सबसे पहले, old world, detail रिखेंगे, old, note number, हमेशा note number यह होगा, two, old में क्या क्या desert है, sir, old में हमारे पास पढ़ा था, security premium, sir, कितने का security premium था, मैंने यहां मिटा दिया था, पता नहीं कितना था यह, देख लेते हैं, अरे, अरे, इधर लिखा हुआ है, मैं भी कहां चलेगे, इधर है, दो लाग है, मैं कहूँ यह कैसे मिटी है, तो सबसे पहले था, हमारा old में, security premium, old में security premium, कितने रुपे का, sir, दो लाग का, जिस जिस पे हमने general entry करा, gap देते जाएंगे, उसके बाद क्या given है, ताकि हम calculation कर पाएं, general reserve surplus, तो general reserve कितने का है, चार का surplus पांच का, तो general reserve, चार का, चार का ही था न, surplus, पांच का, यही था, यह हमने उतार लिया, अब general entry देखते जाते हैं, sir, यहाँ से security premium आया, कितने रुपे का security premium आया है, 40 का, जोड लिजे 40, security premium आया है, तो plus कर लेते हैं, plus, प्रेश इशू पे, कितने आ गए, 40, और देखते जाते हैं, sir, और क्या है, यहाँ यहाँ general reserve इस्तमाल हो गया, surplus भी इस्तमाल हो गया, तो minus कर देते हैं, sir, minus कर देते हैं, तो यहाँ पे minus कर देंगे general reserve, कहाँ चला गया, यह transfer हो गया, कहाँ transfer हो गया, CRR में, कितने इस्तमाल पूरे 4,00, तो general reserve अब देखेगा 0, और surplus में इसे भी minus कर देते हैं, sir, transfer हो गया, कहाँ transfer हो गया, CRR, कितने, sir, 4,00, रुपे, अभी भी इसमें बचा हुआ 1,00, और एक और नई entry create हो जाएगी, CRR की, जो की होगे हमारे 2 plus में, 2, दोनों के मिला के 4,00, रुपे का, अभी लेंगे, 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 एक एक करके, investment का चलो, अब बोल रहें loss तो ले लेते हैं, भी ले लेते हैं, loss, investment पे, sir, कितने का, अभी करा था, 40,000, तो ये बचेगा, हमारा कितने का, 60,000 का, चलिए सब, preference share को redeem करना था, मैंने पहले ही minus कर दिया, लेकिन यहाँ पर preference share पर हमें premium भी देना है, 50,000 का, तो हम यहाँ से minus कर देंगे, जो premium paid करेंगे, तो redeem वाला preference share का premium minus करने जा रहा हूं है, तो less security premium, कितने paid कर रहे हैं, 50,000, तो अब बचेगा हमारे पास यह 1,90,000, बिल्कुल step by step है, कोई इसमें जल्दबाजी नहीं, preference share holder को bank से payment कर दिया, तो अब हमें cash and cash equivalent के अंदर कुछ न कुछ करना पड़ेगा, तो बना लेते हैं cash and cash equivalent, bank से payment करना पड़ेगा, तो इसको थोड़ा सा छोटा करके, इधर ले चलते हैं, यानि सर इसमें ज़्यादा जानकरी तो आएगी नेसी को आगे ले जाते हैं, और इसकी जब तक practice नहीं करोगे नहीं आएगा सीधी बात, अब देखो बच्चे कहेंगे सर लेंदी है, दस नमबर, पांच नमबर में इतना करेंगे, अब है तो करना ही पड़ेगा, note नमबर, जो भी आएगा, cash and cash equivalent, equivalent, cash and cash equivalent, सर क्या है cash and cash equivalent में हम चेक कर लेते हैं, सबसे पहले हमारे पास bank में पैसा पढ़ा है, तीन साथ, तो bank balance है, सर कितने का bank balance है सर, तीन साथ, त्री सिक्स्टीन, और भी पैसा आया, सर कहां से पैसा आया सर, share को issue करके दो चालिस आया, plus equity share capital से, दो चालिस आया, और भी पैसा आया, कहां से आया सर, investment बेचने से आया, कितना आया सर, पांच लाख साथ हजा, ग्यारा साथ, 360, 240, 5,60, 11,60, शलो 11,60 हमारे खाते में पैसे पढ़ा हुआ है, अब चेक करते हैं सर, आगे आगे बढ़ते के तो पता चला रहे हैं, यार 10,50 तो payment भी कर दिया है, माइनस कर दो सर, paid, 10,50,000, साथ कुछ बच्चों को नीचे नहीं देख रहा है, तो मैं उपर कर देता हूँ इसको, 10,50,000, तो 11,60 में से माइनस 10,50,000, 1,10,000 बच गया है, जो कि हम नोट में ले जाएंगे, आगे आजाएगे, जर्नल एंट्री ये व्यूद्ट है, इसको भी ले ले लेंगे अभी, अब हमने देखो, इधर का सारा आइटम, अल्रेडी हमने कर चुके हैं, करेंट लाइबलिटी में लिखा नहीं था, कितने हैं थे करेंट लाइबलिटी, सर, करेंट लाइबलिटी 6,00, इसी के आगे सीधा लिखिये 6,00, नोट नमबर वन, ये रहा हमारा नोट नमबर वन, 18 और 220, बस बात खतम, और कुछ भी नहीं है, सर, ये अगेन आगे हमारा नोट नमबर 20,00, ठीक है, रिजर्वेंसर प्लस, ये रहा मेरा रिजर्वेंसर प्लस, तो रिजर्वेंसर प्लस में कितने हैं, चार लाख साथ हजार, और एक लाख नब्बे हजार, चार लाख साथ हजार, प्लस एक लाख नब्बे हजार, छे पचास का हमारे पास यहां पे बैलेंस है, तो नोट नमबर टू, नोट नमबर टू, छे लाख पचास अजार Current Assets यानि PPE में आ जाते हैं Property, Plant and Equipment सर, Property, Plant and Equipment सर, तीन चार आइटम इसलिए बना रहे हैं तो जुरत नहीं पड़ती चलिए सर PPE, Property, Plant and Equipment आप एक बात नोटिस करेंगे कि जिसका नोट पता था वो लिख दिया बाकी किसी कहा कि नोट नहीं लिखा क्योंकि final मैं balance sheet में putting करूँगा फिर नोट नमबर लिखूँगा सर, PPE में क्या-क्या है आपके पास किताबें बताइए गा land and building, plant and machinery, furniture and fixture and motor भी कल तो सर, land and building land and building plant and machinery furniture and आपका motor car अब land and building का amount क्या है बीस लाख या बीस हजार ओके बीस लाख, पाँच लाख, एक लाख, चालिस हजार बीस लाख, पाँच लाख, एक लाख और चालिस, calculation बहुत simple अगर depreciation हुआ तो depreciation माइनस कर देते हैं लेकिन depreciation वगएर तो आगे आएगा चब्विस लाख, चालिस हजार सर यहाँ आजाओ और यह लिख दो चब्विस लाख, चालिस हजार सर inventory का कोई note नहीं बनेगा, अकेला है तो inventory 6 लाख और debtor 2 चालिस inventory आजाएगा अच्छा यह investment के आगे जाना था inventory कितना था हमारा 6 लाख 6 लाख और यह investment के उपर नहीं है यह नीचे उपर हो गया थोड़ा थोड़ा नीचे उपर यह लो उपर आ गया है सर investment क्या रखोगे, 0 यह कितना है, 2 चालिस और bank का balance अभी निकाला 1 लाख 10 अजार सर और कुछ रह गया balance sheet में अब ध्यान से देख लो, investment हो गया, debtor हो गया, stock हो गया, vehicles हो गया 6,60 है वो stock stock 6,60 है तो गलती से थोड़ा हमने लिखना भूल गया चलो जी छे लाख और 1,0 और 6,60 तो सर, stock हो गया, over plant, machinery, motor, vehicle, सब कुछ हो गया और इधर से भी हमने सब कुछ ले लिया and all नीचे जितनी जानकारी थी, इसी सब जानकारी को हमने यहां पे incorporate कर लिया अब फटा फट से बस हमें total करना है balance sheet में नोटिंग डालना है, इसका note number 3 होगा, इसका note number 4 होगा इसके लिए note नहीं, इसके लिए note नहीं, इसका note number 5 तो एक number ये था, दो number ये है investment का note number दे दिया है मैंने इसका note number 5 कर देते हैं, इसका 6 कर देते हैं ये note number 5 है investment ये note number PPE 4 है और ये note number 6 है अब देख लेते हैं total क्या आता है total क्या आता है sir total आएगा 20,26,50,000 26,50,000 plus 6,00, plus 6,00, 32,50,000 और इधर भी total कर लेते हैं कितने आगे 26,40,000 6,60,000 2,40,000 और 1,10,000 तो लो जी लो मैंने ज़्यादा नहीं कर दिया 26,40,000 6,60,000 कोई गड़बडी है क्या रिजर्वेंसर प्लस गलट टूटल है मेरा का है रिजर्वेंसर प्लस चार लाग एक नब्बे और ये कुछ सरप्लस छे पचास है 10,50 कुछ पॉइंट रहे गया क्या देख लेते हैं पांच चार नो और दो ग्यारा सही बात है 10,50 आना चाहिए हमने क्या गड़बड़ कर दी चार लाग चार लाग मेंसे बचए एक लाग एक लाग छार लाग यहा आँ गया एक मिनिट हमने CRR आठ लाग का बनाए है कितने का बनाए है 8 लाग का 8 लाग का बनाए CRR समझ में आई बात आपको तो 8 और इसमें 4 और जोड़ देंगे तो 10-50 हो जाएगा ठीक है सर ये आ जाएगा 10-50 तो 10-50 से यानि कितने बढ़के सर ये 4 लाग बढ़के तो 36-50 और ये भी क्या रहा है हमारा 36-50 बैलेंशीट हमारा मैच बैलेंशीट मैच किसी का कोई डाउट है क्या किसी का कोई डाउट है क्या बताईए किसी का कोई डाउट बता दें फटा फट किसी का डाउट No Note number 2 फिर से बता दे कुछ समझ नहीं आ रहा सर भई अब दूसरी क्लास में तो बच्चों को कुछ समझ नहीं आएगा पहली क्लास आप देखेंगे तभी समझ में आएगा और जल्दी से जल्दी आज ही देख ले नहीं तो धीरे धीरे corporate account अपना असली रूप दिखाने लगेगा ठीक है तो पहले उसे देख लें कुछ ऐसा नहीं है अगर आप पहली क्लास देखेंगे तो बड़ा simple तरीके से है उसी को हमने यहां plot किया है और जब भी क्लास देखे न तो एक आप सभी बच्चों से मैं बोलना चाहूंगा register और panel लिख के जरूर नोट कर ले एक आप कसम खा ले के भाईया हमें लिखना है चाहे कुछ भी हो जाए समझ आए चाहे नाए लिखना जरूर है पहले तो लिखने से आपको पता चलेगा बहुत सारी चीज़े ठीक है बच्चों का reserve and surplus में एक बच्चे का doubt था reserve and surplus में कैया देखो security premium ये कौन सा है सर ये old वाला है पुरानी balance sheet में किताब में देखिए ये fresh issue से security premium आया और ये हमने payment किया तो security premium में total बच गया एक नबबे generalism में 4,000,000 था जिसको हमने निकाल लिया और CRR में भीज दिया तो यहाँ बच्चा 0 surplus में 5 था उसमें से generalism के CRR के लिए 4,000,000 निकाल लिया बच्चा 1,000,000 40,000 का loss बच्चा 60 और CRR जो create किया था हमने 4 प्लस में 4 तो वो आगे हमारा 8 इन सभी को जोड दिया तो यह बनी गया 10,50,000 जिसको मैंने note number 2 में put कर दिया है बताइए doubt clear है